बड़ी खवर मिल रही है जैपुर से करमचारी चैन बोड से ये बड़ी खवर अपरिक्षा में नहीं काटी जाएगी शर्ट की बाजू फुल आस्तीन वाली शर्ट की एक्जाम में हुगी अनुमती अब तक एक्जाम में फुल आस्तीन शर्ट की नहीं थी अनुमती जाज के नाम पर शट की बाजू को काटा जा रहा था लेकिन अब बोड ने आस्तीन नहीं काटने की आदेश दिये करमचारी चेन बोड की अध्यक्ष मेजर आलोक राज ने कहा की कुछ देर में जारी हो जाएगा नोटिफिकेशन परिक्षा में फोल आस्तीन शर्ट की होगी अनुमती लेकिन शर्ट में बटन बिलकुल सिंपल होने चाहिए दिनेश तिवाड़ी मेरे सयोगी ज्यादा जानकारी के साथ जैपूर से फोनन पर बन गए हैं दिनेश क्या जानकारी बिलकुल खुश वो बड़ी राहत कह सकते हैं उन्हों प्यार्टियों के लिए जो की कंपेटिशन का एक्जाम दे रहे हैं आभी या आगे देने वाले हैं क्योंकि अब सर्दी का मौसम भी आने वाला है तो हमें फुला सिन की सर्ट पहनना उनके लिए ज़रूर यह ठंड हलके हलकी शुरू होने जा रही है तो यह करमचारी बोर्ड की दर से बड़ी राहत है उन्हों प्यार्टियों के लिए कि आप जो कंपेटिशन एक्जाम हों कर चाहे गल्स या बोई जो भी सेंटर पर जा रहे थे सीधा उन पर कैंशी चला ही जा रही थी और उनके आस्थीन को परिक्षा केंदर के मुखे गेट पर ही काट कर आप आसिन बनाया जा रहा था जो जिससे चात्रों को भी ठोड़ा सा विल्टी फील हो रही थी जोड़ा गया है कि उसके बटन जो है पूरी तरह सिंपल होंगे साधा बटन होंगे कि बटन में की तरह का कोई गैजट चुपना हो इसको ध्यान में रखते वे सिंपल बटन की सारे टालाव की जाईगी बड़ी रहत के बिल्कुल बड़ी रहत है क्योंकि फुल स्रीश की पैन के जाते थे तो आस्तिन कार्ट दी जाती थी इससे अंकमफर्टीबल भी हो जाते थे चातर लेकिन एक अच्छी ख़बर है किते देर में नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा बिल्कुल देखिए करमचारी चैन बोड़ के जो अध्यक्स है मेजर जिनर आलो कराज उन्ह पैन कर जा सकते हैं ठीक है तमाम जनकरी साजा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया